Holkar science college Indore में भौतिकी प्रोफेसर व प्राचार्य रहे और यंग साइंटिस्ट का अवार्ड प्राप्त कर चुके प्रोफेसर राम श्रीवास्तव ने ये दावा किया है। ये दावा उन्होंने स्पेन, चीन, अमेरिका, यूके की मेडिकल संस्था के रिसर्च पेपर का अध्ययन कर किया है। इंदौर शहर में धीरे धीरे अपना दायरा फैलाते कोरोना वायरस को लेकर शहर के रिटायर्ड साइंटिस्ट ने दावा किया है कि ये वायरस पूरी तरह से लैब में ही बनाया गया है। प्रोफेसर साहब का मानना है कि दूसरे वायरस और इस वायरस में काफ़ी अंतर है। रिसर्च में पता चला है कि नेचुरल वायरस और कोरोना का वायरस का जीन्स सीक्वेंस क्रम बिल्कुल अलग है। नेचुरल वायरस का सीक्वेंस क्रम हमेशा बदलता रहता है, लेकिन कोरोना वायरस का सीक्वेंस नहीं बदल रहा। दूसरे वायरस की तरह इसका न्यूट्रिशन नहीं हो रहा। इससे 80% संभावना ये है कि इसे लैब में बनाया गया है और ये पूरी तरह से प्राकृतिक नहीं होकर जेनेटिक मॉडिफाइड वायरस है। प्रोफेसर राम श्रीवास्तव ने बताया कि उन्होंने ये जानकारी अमेरिका, चीन, स्पेन और यूके की मेडिकल संस्था के रिसर्च पेपर के शोध कर जुटाई है। साइंटिस्ट ने बताया कि आंखों का कलर गुलाबी होना, सूंघने की क्षमता कम होना और खाने का स्वाद पता नहीं चलना कोरोना वायरस के शुरुआती लक्षण हैं। जब कोरोना वायरस हमारे शरीर में हवा के द्वारा घुसता है, तब सबसे पहले ये उन ग्रंथियों को खराब करना शुरू कर देता है जिनसे हमें सुगंध या दुर्गंध का पता चलता है। इसके बाद ये मुंह में जाकर हमारी लार में मिलकर जीभ में मौजूद टेस्ट बड्स को ढक देता है, जिससे स्वाद की ग्रंथि सुस्त हो जाती है। इन लक्षणों के तीन से चार दिन बाद सूखी खांसी, तेज बुखार और सांस लेने में दिक्कत जैसी समस्या होने लगती है। उन्होंने बताया कि कोरोना वायरस में इंसान की आंखों का कलर भी गुलाबी हो जाता है। इसके लिए अमेरिका की अमेरिकन ऑथोलॉजिकल सोसाइटी ने अपने सभी नेत्र विशेषज्ञों को भी अलर्ट किया है। इसमें कहा गया है कि कोरोना वायरस के शुरुआती लक्षण में आंखों का गुलाबी होना भी शामिल है। ये वायरस उन लोगों के लिए भी खतरनाक है जो कॉन्टैक्ट लेंस का इस्तेमाल करते हैं। प्रोफेसर साहब ने बताया कि इस वायरस की चेन को तोड़ने के लिए घर पर रहना ज़रूरी है। इसके साथ ही ये वायरस नुकसान पहुंचाए, इसके लिए घर पर रहकर ये तीन काम करें। जल नीति, इसे नाक की सफाई का योग कहते हैं। इसे करने से साइरस पतला हो जाएगा और कोरोना वायरस उसमें चिपक नहीं पाता है। उज्जाई प्राणायाम से गले में सांस दबाकर कंठ और पेट के बीच में ऊपर नीचे ले जाते हैं, जिससे कबूतर जैसी आवाज़ आती है। इससे श्वास नलिका में वायरस जमा नहीं रह पाएगा और पेट में चला जाएगा और हमारे पेट में मौजूद हाइड्रोक्लोराइड लिक्विड उसे खत्म कर देगा। अजवाइन के पानी को उबाल कर एक घंटे में दो दो घूंट पीते रहने से भी इस वायरस के गले में चिपके होने से ये पेट में चला जाएगा और हाइड्रोक्लोराइड लिक्विड उसे खत्म कर देगा।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.